दोस्तों, डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी लखनऊ में आप लोगों ने जो पिछले दिनों देखा कि जो बच्चे 17 तारीख को अंबेडकर जयंती मनाना चाहते थे उन्हें परमिशन नहीं मिल पाया था। उसको चलते तमाम स्टूडेंट्स को मारा भी गया था, दलित पिछड़े आदिवासी के बच्चों को, और फिर उनको ज़बरदस्ती जेल में डाल दिया गया था। तो ये योगी जी के शासनकाल में ये हो रहा है। लेकिन Akash Anand जिस तरह से उस पर बयान दिए हैं, चंद्रशेखर रावण की जिस तरह से उस पर ट्वीट आया है, ऐसा लगता है कि राजनीति में बदलाव दो ही नेता कर सकते हैं, चंद्रशेखर और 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 Akash Anand जी। खैर, राजनेता Akash Anand जी बेस्ट हैं और समाज सेवी सबसे बढ़िया मुझे चंद्रशेखर आज़ाद रावण लगते हैं। तो आज वो तमाम आज की बड़ी खबर बताऊंगा जो बहुत ज़रूरी है। और बोल पचासी नागपाल जी ने आज जो उनकी जो तस्वीर आज वायरल हो रही है मनोज तिवारी के साथ, अब हाथ में पता नहीं गीता ले रखे हैं या फिर संविधान, साफ नहीं दिख रहा है। तो आज उस तस्वीर को मैं दिखाऊंगा कि बहुजन समाज पार्टी को सबसे ज़्यादा दिक्कत अपने समाज के लोगों से है, बहुजन समाज के लोगों से है। और ये ज़रूरी नहीं है कि बहुजन समाज पार्टी का आप साथ दें तभी अच्छे नेता हैं, लेकिन ज़रूरी ये है कि जो भी दलित पिछड़े आदिवासियों मुसलमानों के हित में बोलता हो, यदि उसके खिलाफ यदि आप जाते हैं तब आप ज़रूर गद्दार हो जाते हैं। तो ऐसे तमाम खबर है जिस पर बातचीत करेंगे और तमाम तस्वीरें हैं जो आपको दिखाएंगे। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। दरअसल दोस्तों, आज वैशाली Lok Sabha सीट को लेकर बातचीत करेंगे। वहां पर खुला समर्थन भीम आर्मी जय भीम संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष Manjeet Singh nautiyal का शंभू कुमार सिंह को हो गया है। उन्होंने कहा कि नेशनल दस्तक के संपादक शंभू कुमार सिंह जी, तो उनको पूरा समर्थन भीम आर्मी जय भीम संगठन करेगा, क्योंकि जहां पर भी बसपा के प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं वहां उस जिले के जिला अध्यक्ष, उस प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी की पूर्ण बहुमत और समर्थन और उनका चुनाव प्रचार भी करेगा। तो ये मायावती जी के लिए बड़ा संकेत है कि भीम आर्मी के दो टुकड़े हो गए और दो टुकड़े में एक जो बड़ा टुकड़ा है जिसे शायद ज़मीनी स्तर के लोग ज़्यादा जानते हैं, वो टुकड़ा बहुजन समाज पार्टी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा हुआ है। अब बात करते हैं बहुजन समाज पार्टी की और भी खबरों के बारे में। दरअसल बहुजन समाज पार्टी के जो राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर Akash Anand हैं, उन्होंने कहा कि जो लोग कसम खाते हैं संविधान की, जो लोग आपकी रक्षा करने की बात करते हैं, चुनाव आता है तब आपके घर खाना खाने आते हैं, चुनाव आता है तब आपके संविधान की रक्षा करने की कसम खाते हैं, इन लोगों से हमें बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि यही लोग वो हैं जो संविधान के लिए और दलित, पिछड़े, आदिवासी व गरीब लोगों के लिए घातक हैं, जो देश में कई वर्षों तक राज करने के बाद न महंगाई कम कर पाए, न संविधान की रक्षा कर पाए, वो आज कह रहे हैं कि हम संविधान बचाएंगे। बड़ी खबर ये है कि Akash Anand ने कहा कि जो हमारी लड़ाई है वो किसी जाति, किसी धर्म से नहीं है। जो गरीब है इस देश में, जो दलित है, जो पिछड़ा है, जो पढ़ाई लिखाई में पिछड़ा है, फिर चाहे वो किसी भी जात से क्यों ना हो, किसी भी धर्म से क्यों ना हो, उसको आगे बढ़ाने का, उसको एक अच्छे इंसान बनाने का bahujan समाज पार्टी का हमेशा कोशिश रहा है और यही हमारा प्रयास है। तो ऐसे तमाम खबरें आज Manjeet Singh nautiyal और chandrashekhar आज़ाद रावण के द्वारा और, और Akash Anand के द्वारा दी गई है। और भी कई यूजर्स हैं, एक्स यूजर, जिन्होंने कई बहुजन पत्रकारों के पोल भी खोल दिए, जो आपको मैंने बताया भी पहले। तो पहली खबर की अगर हम बात करें तो जो Akash Anand ने वो अपने एक्स अकाउंट पर लिखा कि संविधान की कसम खाते हैं, बाबा साहेब के नाम की माला जपते हैं, वोट के लिए दलितों के घर जाकर खाना खाते हैं, ये सारी नौटंकी करने वाले भाजपा की सरकार में दलित छात्रों के साथ कितना भेदभाव किया जा रहा है। इसका उदाहरण लखनऊ की बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी है। मैं हतप्रभ हूँ कि दलित सम्मान की बात करने वाले यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के नाक के नीचे जुल्म किया जा रहा है और वो चुनाव में संविधान की रक्षा की झूठी कस्में खाते हैं, चुनाव प्रचार कर रहे हैं। क्या लखनऊ जिला प्रशासन और विश्वविद्यालय प्रशासन की कार्रवाई पर योगी जी की सहमति है? किसके इशारे पर दलित छात्रों के ऊपर जुल्म किया जा रहा है? तो ये बड़ी खबर है। Akash Anand राजनीतिक के साथ साथ सोशल एक्टिविस्ट भी बन रहे हैं और अब दलित पिछड़े आदिवासियों के प्रति इनका ध्यान जा रहा है। मैं अब क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अभी तक ये नज़र नहीं आ रहे थे, लेकिन जब जागो तब सवेरा बाबा साहब ने कहा था कि आप शुरुआत तो कम से कम करो, जिस दिन आप शुरुआत करोगे उस दिन नया सवेरा होगा। खैर, और इस पर कुछ लोगों ने अपनी राय रखी है कि बस इसीलिए मुझे बसपा चाहिए। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी लखनऊ में अंबेडकर जयंती मनाने के लिए लखनऊ प्रशासन और विश्वविद्यालय प्रशासन की रोक के बावजूद न्याय पर बैठे छात्रों को गिरफ्तार कर लिया गया था। आज Akash Anand और कल से हम भी बहुत प्रयास कर रहे थे, आवाज़ उठा रहे थे। काफ़ी सोशल मीडिया पर यह मामला वायरल हो रहा था। उन छात्रों को आज बहुजन वकीलों ने मिलकर जेल से छुड़ा लिया है। जय भीम, जय भारत, जय बीएसपी। तो ये तमाम लोग हैं जो bahujan समाज पार्टी को पसंद करते हैं और दलित समाज के तमाम जो है आ, आ, लड़कों को और जो है छुड़वा लिया गया है जेल से, जो काफ़ी अच्छी बात है। और बहुजन समाज के जितने भी सोशल एक्टिविस्ट हैं, फिर चाहे वो किसी भी जाति से क्यों ना हों, उनका बहुत बहुत धन्यवाद कि डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में जो लड़के प्रोटेस्ट कर रहे थे उन्हें जेल में डाला गया था।
तो ये बाबा साहेब की कुछ लोग कस्में खाते हैं उनकी रक्षा करने के लिए, लेकिन उनका जन्मदिन नहीं मनाने दे रहे हैं। दलितों के घर खाना खाते हैं, लेकिन बाद में उनका हाथ पैर भी तोड़ दिया जाता है कि भाई तेरा घर खाना खाए हैं तो तुमको जिंदा छोड़ेंगे। तो ऐसा होता है, कुछ हम थोड़ा जो है ऐसे बोल दिए हैं, लेकिन सच्चाई यही है। और Manjeet Singh nautiyal ने साफ शब्दों में लिखा कि हम और हमारी जो पूरी भीम आर्मी सेना है वो जितने राज्य में बहन जी चुनाव लड़ रही हैं उन राज्यों में उन प्रत्याशियों की मदद करेगा। जैसे कि वैशाली लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ रहे शंभू कुमार सिंह की खुली मदद करने के लिए Manjeet Singh nautiyal तैयार हो गए हैं। भीम आर्मी जय भीम संगठन अध्यक्ष Manjeet Singh nautiyal के आदेश अनुसार वैशाली लोकसभा क्षेत्र में बीएसपी सिंबल पर चुनाव लड़ रहे हमारे संघर्ष के साथ ही शंभू कुमार सिंह को तन मन धन से सपोर्ट और समर्थन करने का निर्णय है। तो ये बड़ी खबर है कि जहां जहां बीएसपी चुनाव लड़ रही है वहां वहां भीम आर्मी जय भीम संगठन खुला समर्थन कर रहा है। तो ये बहन जी के लिए और बसपा वालों के लिए बहुत बड़ी बात है। और अब बात करते हैं चुनाव में सबसे इंटरेस्टिंग मोड़ की। धनंजय सिंह की रिहाई यानी जमानत हो चुकी है और जमानत मंजूरी मिल चुकी है। धनंजय सिंह जौनपुर जिले के जो प्रत्याशी रह चुके हैं और जो है सांसद भी रह चुके हैं, और धनंजय सिंह के पत्नी को बीएसपी ने टिकट दिया है। तो वहाँ पर जो जौनपुर का जो इलाका है वहाँ पर चुनाव इंटरेस्टिंग होता नजर आ रहा है। ऐसे में कह सकते हैं जो गौरव पाल ने लिखा कि ब्रेकिंग न्यूज़ है, धनंजय सिंह को जौनपुर जेल से बरेली ले जाया जा रहा है। उस समय उसी समय इलाहाबाद कोर्ट से उनके बेल मिलने की खबर है। धनंजय सिंह की पत्नी जौनपुर से बसपा के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ रही है। अब इस सीट पर चुनाव एक तरफा बसपा हो जाएगा, बसपा का हो जाएगा। तो यहाँ पर जो चुनाव है वो सीधा सीधा बसपा के खाते में जा रहा है। तो बसपा यहाँ पर पूर्ण तरीका से चुनाव जीत रही है। खैर, इस पर आपकी क्या राय है कि आज चुनाव बसपा जीत रही है या नहीं, ये बताना जरूर। लेकिन अब बात करते हैं bahujan समाज पार्टी के साथ जो दलित समाज गद्दारी कर रहा है। bahujan समाज पार्टी को बाहरी लोगों से नुकसान कम है, अपने समाज के दोगलों से ज़्यादा नुकसान है। ये पत्रकार कम दलाल ज़्यादा लगता है। आपको क्या लगता है इसके बारे में, ज़रा अच्छे अच्छे कमेंट करके बताइए मुझे। बहुजन दलाल पत्रकारों का चाल चरित्र और चेहरा इनकी बस बहन जी को गाली देना आता है, बाकी आप जानते हो। तो ये तस्वीर है, ये तस्वीर है आ, आ, बोल पचासी के जो ओनर हैं, जो मालिक हैं उस चैनल के, नागपाल जी की। तो नागपाल जी इसमें जो है बीजेपी के तमाम प्रत्याशियों के साथ खड़े हुए हैं और ऐसे में कह सकते हैं कि बीजेपी प्रत्याशियों के साथ खड़े हैं तो कुछ मंशा ज़रूर होगी।
और आखिरी की वो सबसे बड़ी खबर आपको बता दें जो Akash Anand ने लिखा। इस समय Akash Anand फुल फॉर्म में नजर आ रहे हैं, चुनावी मैदान में इन्हीं का बोलबाला मुझे लग रहा है। और जब से ये बीएसपी के साथ खड़े हुए हैं, बीएसपी और मजबूत नज़र आ रही है। और मैं पत्रकार हूँ, हर बात सभी को अच्छी लगे ये शायद अच्छा बात नहीं है, और हर बात पर ताली बजाएं शायद मैं मदारी नहीं हूँ। तो जो भी अच्छा लगे आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जो सच्चाई है उस पर आप जवाब जब देते हैं, आपका जवाब कैसा भी क्यों ना हो, तो मुझे अच्छा लगता है। कुछ लोग ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं जिससे मैं अपनी भाषा में सुधार कर लेता हूँ, तो ये काफ़ी अच्छा लगता है कि मेरे गलती मेरे गलतियों को भी पकड़ते हैं और मेरे उन शब्दों को भी पकड़ते हैं जिससे मुझे सुधारने में काफ़ी मेहनत होती है और काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो हमारी लड़ाई किसी पार्टी से नहीं है, हम दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित, अल्पसंख्यक समाज से समाज को उसका अधिकार दिलाने की राजनीति करते हैं। उनको गुमराह करने वाले भी उतने ही बड़े दोषी हैं जितना भाजपा और कांग्रेस। मैंने सुना है कि दिल्ली में एक भी कट्टर करप्ट पार्टी नीले रंग का पट्टा पहनकर वोट मांग रही है। ऐसे फर्जी वाले से भी सावधान रहें। दिल्ली को लेकर के भी Akash Anand ने घेरा, फर्जी वाले, केजरीवालों तो नहीं कहा कुछ नहीं, मुझे नहीं लगता। आप लोग इस पर बताइएगा कि केजरीवालों ने कहा कि फर्जी वालों ने कहा। जो ट्वीट थी मैंने बताया। और अपनी राय रखना, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि सभी लोगों तक खबर पहुंच सके। बहुजन समाज की इस लड़ाई में मैं सोचता हूं कंधे से कंधा मिलाकर जब आप चलेंगे तभी लड़ाई पूरी हो पाएगी। और मेरी लड़ाई सामंतवादियों से है, किसी जाति किसी धर्म से नहीं है। मेरी लड़ाई उन लोगों से है जो दलित पिछड़े आदिवासियों से नफरत करते हैं। मेरी लड़ाई उन मनुवादी लोगों से है जो दलितों को पानी पीने तक नहीं देते हैं। मैं किसी ब्राह्मण, किसी क्षत्रिय, किसी वैश्य के खिलाफ बिल्कुल नहीं हूँ। मेरी लड़ाई तो उन तमाम दलित लोगों से भी है जो पैसे के बल पर अमीर तो हो गए लेकिन गरीब दलित वालों को दूर रखने का काम करते हैं। तो मेरी सर्वजात से लड़ाई है, जो दलित पिछड़े आदिवासियों के खिलाफ बोलेगा मैं उसके खिलाफ बोलूँगा। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। मिलेंगे एक और खबर एक नए राजनीतिक मुद्दे, सामाजिक मुद्दों के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।